दो फ्रेंग्स एक बार फिर आपका स्वागत है हमारी चैनल डॉंट मीस जीके में दोस्तो आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ मध्यप्रदेश के रतलाम जिले में खुल कितने गाउं हैं तवसिल की संख्या कितनी हैं बलाक कितने हैं और रतलाम जिले में जन संख्या कितनी हैं ऐसे ही चोटी-चोटी जानकारियों पर ये वीडियो बना है आप इसे पूरा देखें वीडियो गर आपको पसंद आए तो चैनल को सस्क्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूले तो चलिए सुवात करते माज का वीडियो दोस्तो रतलाम जिला भारत के मध्यप्रदेश राजी का एक जिला है मध्य प्रदेश राजी में वर्तमान में कुल 52 जिले हैं रतलाम जिला जून 1948 में बनाया गया था और जन्वरी 1949 में इसे पूनर गठित किया गया था रतलाम जिला जो है मध्य प्रदेश के महत्वपूर जिलों में से एक है जो राज के उत्तर पक्षिम भाग मालवा छेत्र में इस्थित है रतलाम जो है कभी मद्ध भारत के पहले वाडिज शहरों में से एक था जो अफीम, तंबाकू और नमक के ब्यापक ब्यापार का केमर था रतलाम जिले में कुल कितने तफिल की संख्या है या फिर रतलाम जिले में तफिलों की संख्या कितनी है वरतमान में रतलाम जिले में कुल नव तफिल हैं जिनके नाम है रतलाम शहर, रतलाम ग्रामिड, सैलाना, बाजना, रावटी, जावरा, पिपलोदा, आलोट, ताल ये नव तफिल आते हैं रतलाम जिले में अगर यहाँ पर हम बात करें बिकास खंड यानि बलाक की रतलाम जिले में कुल कितने बलाक हैं वतमान में रतलाम जिले में कुल पाँच बलाक हैं जिनके नाम हैं रतलाम शहर, रतलाम ड्रामेल, सैलाना, आलोट, जावरा ये पांच ब्लाक हैं यानि पांच भिकास खंड इस्थित हैं रतलाम जिले में यहाँ पर अगर हम बात करें गाउ की संख्या की रतलाम जिले में कुल कितने गाउं हैं वतमान में रतलाम जिले में गाउं की संख्या 1089 गाउं हैं रतलाम जिले में और आगे देखें तो रतलाम जिले में ग्राम पंचायत की संख्या कितनी है तो रतलाम जिले में 418 ग्राम पंचायत की संख्या है यहाँ पर अगर हम बात करें पुलिस इस्टेशन की तो रतलाम जिले में 23 पुलिस इस्टेशन की संख्या है और रतलाम जिले में नगर परिश बिधान सभा छेतर आते हैं रतलाम जिले में और रतलाम जिले का छेतर फल अगर हम देखें तो 4861 वर के किलोमीटर में फैला हुगा है और रतलाम जिले की जनसंख्या की बात करें तो 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या की बात करें तो 14,55,079 लोगों की है और दोस्तों यह जनगरना 2011 की जनगरना के अनुसार लिया गया है तो दोस्तों ये थी एक छोड़ी सी जनकारी रतलाम जिले की ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर रताएं आपको पसंद आए तो इसे लाइक और चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले तो चलिए मिलते हैं कुछ नया लेकर अगले वीडियो में तब तर के लिए धन्य बाद